स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे राष्ट्रीय आय सह मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2022 के बारे में, national means cum merit scholarship scheme examination के बारे में कि इसका फॉर्म कब भरा जाएगा। हमने जितने वीडियो इस बीच में बनाया सब पे लगभग यही कमेंट्स ज़्यादा आ रहे हैं कि सर बिहार में nmms scholarship Ka form कब से भरा जाएगा। तो चलिए आज इसी के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि हमारा जो चैनल है sagar coaching centre bhagwanpur, यह 80% इसमें जो वीडियो है वो मेधा छात्रवृत्ति से ही संबंधित है। तो इसके संबंध में कोई भी जानकारी चाहिए आपको तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि सबसे पहले हमारे ही चैनल के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिलती है। तो जहाँ तक फॉर्म की बात है बिहार में, तो मैं ये पहले बता देना चाहता हूँ कि जो छात्र 24 जनवरी 2021 को परीक्षा दिया था बिहार में मेधा छात्रवृत्ति का और उसका रिजल्ट आ चुका है और वो पास भी कर चुके हैं, तो उसके लिए अभी आवेदन हो रहा है। जो छात्र पास कर चुके हैं मेधा छात्रवृत्ति में, वो छात्र 15 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं छात्रवृत्ति के लिए, तो अभी उसका अप्लाई हो रहा है। और जो छात्र इस बार 8वीं कक्षा में पढ़ रहे हैं और इस बार medha chhatravriti Ka form भरेंगे, तो उसके लिए जानकारी यह है कि 15 नवंबर के बाद फॉर्म भरा जाएगा, 15 दिसंबर तक। 15 नवंबर तक तो इसका होगा, जो पास किया है वो भरेंगे फॉर्म, और इसके बाद 16 या 17 नवंबर से जो है जो नए छात्र हैं इस बार परीक्षा देंगे उसके लिए फॉर्म भरा जाएगा। तो मान के चलिए 16 नवंबर से 16 दिसंबर के बीच में आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो यही जानकारी हमने आज बात किया था ऑफिस में, और यह जानकारी सूत्रों के हवाले से पता चला। ये बताया गया कि इसमें आने की संभावना, इसमें एक दो दिन पीछे आगे हो सकता है। जैसे ही इसका डेट फाइनल होता है सबसे पहले हम उस पर वीडियो बनाएंगे और आपको सही जानकारी मिल जाएगी। तो इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सबसे पहले यहाँ पर जानकारी मिलती है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियो उपलब्ध है, उसको देख करके आप तैयारी कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.